गुड मॉर्निंग और जय हिंद दोस्तों, और सभी को हैप्पी न्यू ईयर। आइए आज के हम करंट अफेयर के साथ आगे बढ़ते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस जेल को भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा पाँच सितारा रेटिंग और ईट राइट कैंपस का टैग मिला? भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण का मतलब फसाई, F double S A I. बात क्लियर है। आइए बात कर लेते हैं किसे मिला, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश की एक जेल है, उत्तर प्रदेश की बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश की बुलंदशहर जेल को क्या मिला है? ये ईट राइट जो है पाँच सितारा रेटिंग और ईट राइट कैंपस का क्या मिला है? टैग मिला। यहाँ का खाना बेटर क्वालिटी को कैदियों को मिलता है, ये दिया गया। बात क्लियर है, अच्छे क्वालिटी खाना मिलता है। यूपी की बात आई है तो यूपी के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ जी हैं। योगी आदित्यनाथ जी यूपी के सीएम हैं। आनंदीबेन पटेल यहाँ की क्या है? राज्यपाल हैं। आनंदीबेन पटेल यहाँ की क्या है? राज्यपाल हैं। आइए बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में और क्या हुआ है। चंद्रप्रभा नेशनल पार्क, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? यहीं पे है। राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? यहीं पर है वन्यजीव अभ्यारण्य। और बात करें गोविंद बल्लभ पंत सागर झील, गोविंद बल्लभ पंत सागर झील कहाँ पे है? यहीं पे है, सोनभद्र उत्तर प्रदेश में। बात क्लियर आ गया। गोविंद बल्लभ पंत सागर झील पूरे भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। कैसी झील है? पूरे भारत की सबसे बड़ी कैसी झील है भाई? कृत्रिम झील है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। और बात करते हैं बखिरा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? यहीं पे है। अशफाक उल्ला खां चिड़ियाघर कहाँ बना? अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान कहाँ पे है? अभी लेटेस्ट बना है गोरखपुर में है। कहाँ भैया? गोरखपुर में है। बात क्लियर हो गया। और बात कर लेते हैं स्कूल चलो अभियान किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? स्कूल चलो अभियान ये श्रावस्ती से शुरू किया गया, उत्तर प्रदेश का श्रावस्ती जिला से। और इसमें सभी जो बच्चे अभी नहीं स्कूल जा पा रहे उनको स्कूल लाने की बात किया जा रहा है। स्कूल चलो अभियान की बात हो गई। और स्वदेश दर्शन योजना, स्वदेश दर्शन योजना भी किस सरकार ने शुरू किया? योगी आदित्यनाथ की सरकार ने शुरू किया। और बात करते हैं परिवार कल्याण कार्ड योजना कौन बनेगा भाई, किसने शुरू किया? ये उत्तर प्रदेश की सरकार ने शुरू किया है। तो ये रहा उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ बातें। उत्तर प्रदेश में विधानसभा की कितनी सीटें हैं? 403 सीटें हैं। लोकसभा की कितनी सीटें हैं? 80 सीटें हैं। विधान परिषद की कितनी सीटें? 100 सीटें हैं। और बात कर लेते हैं राज्यसभा में कितनी सीटें जाती हैं? इकतीस सीटें यहाँ से जाती हैं। तो ये बातें आपको याद रखना होगा। आइए आज के हम दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, लघु वित्त बैंक के एमडी और सीईओ।
कौन बने? Managing director and chief executive officer लघु वित्त बैंक के कौन बने हैं? तो ये तीन साल के लिए बनाए गए हैं। नाम है बस्कर बाबू रामचंद्र। बस्कर बाबू रामचंद्र बने हैं ये आपके लघु वित्त बैंक के क्या एमडी एंड कार्यकारी अधिकारी। बात क्लियर है। अगर आपसे बात कर लेते हैं कि इसकी इनकी घोषणा किसने किया है, तो RBI, reserve bank of India ने इनकी क्या की है, घोषणा की है, तीन साल के लिए बना दी है, नियुक्ति की है। तो आरबीआई की बात कर लेते हैं। आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को होती है। किस अधिनियम के तहत होती है पूछ ले, 1934 अधिनियम के तहत होती है। किसकी किस, किस समिति की सिफारिश पर? Hilton Young commission, Hilton Young commission के सिफारिश पर। ये भी आपसे बार बार पूछा जाता है। और बात कर लेते हैं इसके पहले गवर्नर कौन थे, तो याद रखिएगा पहले गवर्नर थे sir Osborne Smith. Osborne Smith इसके क्या थे, पहले गवर्नर हैं। पहले भारतीय गवर्नर पूछ ले, इंडियन गवर्नर कौन है, तो याद रखिएगा सी डी देशमुख, या इनका नाम है चिंतामन, चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख, चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख, इनका क्या नाम है ये याद रखिएगा। वर्तमान की अगर आपसे गवर्नर पूछ लें, वर्तमान गवर्नर कौन है अगर आपसे पूछ ले, तो याद रखिएगा शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास ये वर्तमान के क्या हैं, गवर्नर हैं। तो ये रहा इसके एक बैंक अभी हाल ही में और बदले गए हैं, Indian Overseas Bank. Indian Overseas Bank के एमडी एंड सीईओ कौन बने? इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन बने भाई साहब? तो इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ बने हैं Ajay Kumar Srivastava. Ajay Kumar Srivastava Indian Overseas Bank के क्या बने? एमडी और सीईओ। बात क्लियर हो गया। इसका इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है ये पूछ लिया जाता है बार बार, तो चेन्नई में है। बात क्लियर हो गया, ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम हृदय विकसित किसने किया? किस आईआईटी ने कृत्रिम हृदय विकसित किया? तो आईआईटी किसने भैया साहब? हमारे यूपी की आईआईटी, आईआईटी कानपुर। यूपी में दो आईआईटी, एक बनारस में भी है। आईआईटी कानपुर ने क्या किया है? विकसित किया है, कृत्रिम हृदय विकसित किया है। हृदय की बात हुई है, मानव का हृदय कितने कोष्ठक से बना है? चार कोष्ठक से बना है, जिसमें दो अलिंद होते हैं और दो क्या होते हैं? अलिंद होते हैं और दो निलय होते हैं।
मानव का हृदय शुद्ध करने का काम नहीं करता, मानव का हृदय रक्त को शुद्ध करने का काम नहीं, ये सिर्फ पंपिंग करने का काम करता है। पूरे शरीर में हृदय रक्त, रक्त को क्या करता है, भेजता है। अगर आपसे बात कर लेते हैं मानव का हृदय कितनी बार धड़कता है, बहत्तर बार। स्वस्थ जो मनुष्य होता है उनका हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। ये पॉइंट भी आपसे बार बार पूछा जाता है। हृदय की धड़कन को कैसे मापा जाता है? एक मशीन आती है जिसका नाम है स्फिग्नो, स्फिग्नो मैनोमीटर। स्फिग्नोमैनोमीटर जो मशीन लगाते हैं उसका नाम है स्फिग्नोमैनोमीटर, इस जिसे हृदय का क्या मापा जाता है, धड़कन मापी जाती है। अभी आपको पता होगा एक आईआईटी ने स्वस्थ गर्भ, स्वस्थ गर्भ मोबाइल ऐप विकसित किया है। किसने भैया विकसित किया है? अगर किसी गर्भवती महिला को कोई प्रॉब्लम है तो इस ऐप के माध्यम से डॉक्टर को अपने पास बुला सकती है। तो स्वस्थ गर्भ ऐप किसने विकसित किया है? तो याद रखिएगा आईआईटी रुड़की ने। आईआईटी रुड़की ने क्या किया है, विकसित किया है। तो ये रहा आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन। आइए आज के हम चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा चौथा चौथा क्वेश्चन है, सातवां भारत का जल सप्ताह योजना आयोजन कहाँ किया गया? तो सातवां भारत जल सप्ताह का आयोजन कहाँ किया गया भैया? तो ये किया गया है उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में, जहाँ पे फिल्म सिटी बन रही है। उत्तर प्रदेश की फिल्म सिटी कहाँ बन रही है? गोर आपके नोएडा में। अगर आपसे बात कर लेते हैं इसका उद्घाटन किसने किया है, तो उद्घाटन किए हैं भैया द्रौपदी मुर्मू जी। द्रौपदी मुर्मू कौन है? ये राष्ट्रपति हैं। क्या है भैया? ये राष्ट्रपति हैं भारत की। पॉइंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं और दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। बात के लिए पहली कौन है? प्रतिभा देवी पाटिल हैं, पहली महिला राष्ट्रपति भारत की। बात क्लियर हो गया। ये क्या है? राष्ट्रपति हैं। तो राष्ट्रपति का नाम आते ही आपको कुछ बातें यूपी के बारे में तो अभी हमने पहले क्वेश्चन में डिस्कशन किया है। राष्ट्रपति की बात आई है तो राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद क्या क्या है देख लीजिएगा। अनुच्छेद साठ किससे संबंधित है? अनुच्छेद साठ कहता है कि भैया राष्ट्रपति को शपथ कैसे दिलाया जाता है और राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है जो आपके सुप्रीम कोर्ट के जो होते हैं मुख्य न्यायाधीश, वो दिलाएँगे। अगर वो नहीं रहेंगे तो उनसे वरिष्ठतम न्यायाधीश दिलाते हैं। बात क्लियर हो गया। अनुच्छेद इकसठ किससे संबंधित है? महाभियोग से। राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग की प्रक्रिया कहाँ पे लगाई जाती है भैया? अनुच्छेद इकसठ में, अगर संविधान का उल्लंघन करेंगे तब। अनुच्छेद इकसठ भी हो गया। अनुच्छेद की 123 की बात कर लेते हैं। राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति कहाँ पे है? अनुच्छेद 123 में है। अनुच्छेद इकहत्तर की अगर हम बात करें, अनुच्छेद इकहत्तर में ये है कि अगर मान लो राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद हो जाता है तो अनुच्छेद इकहत्तर के तहत तो सुप्रीम कोर्ट जो कहेगा वो निर्णय मान्य होगा। अनुच्छेद उनसठ में क्या है? अनुच्छेद उनसठ में इसकी वेतन और परिलब्धियों का क्या है उल्लेख है, कहाँ पे? अनुच्छेद उनसठ में।
भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ये कहाँ पे लिखा गया? तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर, भारत का पहला नागरिक, अनुच्छेद बावन में लिखा गया है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो ये बातें हो गई राष्ट्रपति से संबंधित कुछ अनुच्छेदों की जो आपके एग्जाम के लिए बार बार पूछे जाते हैं। आइए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला एकीकृत एक्वा पार्क कहाँ बना? पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भारत का पहला एकीकृत और जो एक्वा पार्क है ये कहाँ बना है? अरुणाचल प्रदेश में बना है। कहाँ भैया? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की नाम आते ही आपको क्या क्या बातें आना चाहिए? तो भैया यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू हैं। पेमा खांडू यहाँ के क्या हैं? मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के बीडी मिश्रा, बीडी मिश्रा क्या हैं भैया? राज्यपाल हैं। ये भी दिमाग में बैठना चाहिए। नामदफा टाइगर रिजर्व कहाँ पे भैया? यहीं पर है। और बात कर लेते हैं नमचा बरवा। नमचा बरवा जहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी प्रवेश करती है, कहाँ से? अरुणाचल भारत में। तो ये कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। उगता हुआ प्रदेश किसे कहते हैं? अरुणाचल प्रदेश को कहते हैं। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। आइए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जी हाँ, हमारा अगला क्वेश्चन है, फाल्कन हेवी रॉकेट किसने लॉन्च किया? तो फाल्कन हेवी रॉकेट जो भैया ये किसने लॉन्च किया है? तो स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। स्पेस एक्स ने है दुनिया का सबसे शक्तिशाली, दुनिया का, विश्व का सबसे शक्तिशाली, सबसे शक्तिशाली सब सबसे शक्तिशाली रॉकेट को लॉन्च कर दिया है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्पेस एक्स की बात आई है मेरे भाई, कहाँ से लॉन्च किया है अगर ये भी आपसे पूछ लिया जाए तो फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया। कहाँ से भैया? फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया है। अगर स्पेस एक्स की बात कर लेते हैं, स्पेस एक्स के संस्थापक एंड सीईओ कौन है? संस्थापक एंड सीईओ वर्तमान में कौन है? तो याद रखिएगा एलन मस्क। एलन मस्क ये प्राइवेट कंपनी है, स्पेस एजेंसी है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना कब होती है? 14 मार्च 2002 को इसकी क्या होती है? स्थापना होती है। और अगर आपसे बात कर लिया जाए कि भाई साहब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? कैलिफोर्निया में है। कैलिफोर्निया अमेरिका में इसका क्या है? हेडक्वार्टर है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए आगे अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप किसने जीता? पुरुष कैटेगरी का विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप किसने जीता है? तो ये जीते हैं भैया मैग्नस कार्लसन। किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन जीते हैं। और ये कहाँ के हैं भैया? नॉर्वे के हैं। इन्होंने क्या किया है? विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप इन्होंने क्या किया है? जीत लिया है। अभी हाल ही में खेल की बात है तो कुछ खेल के बारे में यही बात कर लेते हैं। विश्व ब्लिट्ज विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप, विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप किसने जीता है? तो याद रखिएगा इसमें दो पदक भारतीय ने जीता है। दो पदक किसने जीता है? भारत के, भारत ने जीता है। और भारत की कौन जीती है? तो कोनोरू हम्पी, कोनोरू हम्पी जीती हैं। और ये दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं कोनोरू हम्पी। विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली, वो भी सिल्वर। कौन सा पदक भैया? रजत पदक जीती हैं, रजत पदक नहीं सिल्वर पदक जीती हैं, कोनोरू हम्पी जीती हैं। और याद रखिएगा अगर आपसे पूछ ले विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली महिला कौन है, तो ये भी कौन है? कोनोरू हम्पी है, 2019 में जीती थी विश्व रैपिड वाले में। बात समझ में आ गया? ऊपर पढ़ो ना, विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में अगर पूछे पहली महिला बताइए जिन्होंने पदक जीता है, तो कोनोरू हम्पी ही जीती हैं 2019 में। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो। इस बार इन्होंने कितना पदक ब्लिट्ज में जीता है? दो पदक जीती हैं। और खेल की बात आई है, खेल की बात आई है तो आपको ये भी पता होना चाहिए, अभी हाल ही में बीसीसीआई, बीसीसीआई ने टेस्ट के लिए, बीसीसीआई ने टेस्ट के लिए टॉप टॉप परफॉर्मेंस जारी कर दिया 2022 का। परफॉर्मेंस 2022 में किसने अच्छा परफॉर्मेंस किया टेस्ट में, तो दो खिलाड़ी का नाम इन्होंने बताया है। इन्होंने कहा कि बीसीसीआई ने टेस्ट में सबसे बेस्ट प्रदर्शन करने वाले का 2022 में नाम दिया है। एक लोग का नाम है ऋषभ पंत, ऋषभ पंत और दूसरे का नाम है भैया जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह, ये दो लोगों को कहा कि टेस्ट में बेस्ट परफॉर्मेंस रहे हैं 2022 में भारत की तरफ से। ऋषभ पंत की बात कर लेते हैं तो ऋषभ पंत ने क्या किया है भाई साहब, सात मैच खेले हैं और सात मैच में 680 रन, कितने? 680 रन बनाए हैं, जिनमें से दो शतक शामिल थे और चार अर्धशतक शामिल थे। ये भी इंपॉर्टेंट है। जसप्रीत बुमराह की बात करें तो इन्होंने पाँच मैच में, पाँच टेस्ट मैच में टोटल 22 विकेट लिए थे। ये लाइन हो जाती है। तो ये रहा हमारा बीसीसीआई से संबंधित। बीसीसीआई के इस समय वो जो अध्यक्ष है रोजर बिन्नी है, सौरव गांगुली का क्या लिए हैं, स्थान लिए हैं। आइए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है धनु यात्रा उत्सव। धनु यात्रा उत्सव कहाँ आयोजित किया गया भैया? तो जो धनु यात्रा उत्सव है ये आयोजित किया है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, तो इसका आयोजन किया गया है उड़ीसा में। कहाँ पे? उड़ीसा में। धनु यात्रा जो उत्सव है ये क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर कहा जाता है इसे, दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर इसे कहा जाता है, थिएटर कहा जाता है, खुले में लोग इसको देखते रहे। बात समझ में आया? धनु यात्रा उत्सव ये दो साल बाद इस बार आयोजन किया गया है, इसलिए और इम्पोर्टेंट बन जाता है। अगर हम बात करें उड़ीसा की, तो उड़ीसा की बात करें, उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक उड़ीसा के क्या है भैया? सीएम है। यहाँ के राज्यपाल की बात कर लेते हैं, गणेशी लाल यहाँ के क्या हैं? राज्यपाल हैं। और बात कर लेते हैं उड़ीसा में क्या है? पारादीप बंदरगाह कहाँ भैया? उड़ीसा में है। पारादीप बंदरगाह कहाँ पे है? उड़ीसा में है। और आगे बात करें तो चिल्का झीलिया कहाँ है भैया? यही उड़ीसा में है। चिल्का झील भी कहाँ है? उड़ीसा में। सतकोसिया टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? यही उड़ीसा में है। और बात कर लेते हैं भीतरकनिका नेशनल पार्क कहाँ पे है? भीतरकनिका नेशनल पार्क कहाँ पे है? यही उड़ीसा में है। तो ये बातें कुछ उड़ीसा के बारे में याद रखिएगा। आइए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मेगा डेयरी का उद्घाटन किसने किया? तो मेगा डेयरी का उद्घाटन किसने किया है? तो हमारे जो इस समय गृह मंत्रालय के मंत्री, गृह मंत्री जो हैं वर्तमान में, और सहकारिता मामले के जो मंत्री हैं, सहकारिता मामले के जो मंत्री हैं अमित शाह ने इसका क्या किया है? उद्घाटन किया है। अमित शाह जी ने इसका क्या किया? उद्घाटन किया। कहाँ किया है? कर्नाटक में किया है। कर्नाटक में किया। कर्नाटक में कहाँ किया है ये पूछ ले, मंड्या में किया है। कर्नाटक के मंड्या में किया है, याद रखिएगा। यहाँ पे 10 लाख लीटर दूध क्या होगा पर डे पुरस्कृत किया जाएगा। और अमित शाह की बात आई है तो अभी अमित शाह ने क्या किया है, बीएसएफ की एक ऐप आया था, प्रहरी ऐप को भी क्या किया है, लॉन्च किया है। बीएसएफ की प्रहरी ऐप को किसने लॉन्च किया है? इन्होंने ही लॉन्च किया, अमित शाह ने। प्रहरी ऐप बीएसएफ की बात आई है तो बीएसएफ के महानिदेशक भी बदले गए हैं। अब इन्हों के लगे हाथ निपटाई दी तो बीएसएफ के जो वर्तमान में महानिदेशक है ये कौन बने हैं? तो याद रखिएगा सुजाय सुजाऊ लाऊ थाउसेन बने हैं। सुजाऊ लाऊ थाउसेन बने हैं बीएसएफ के क्या महानिदेशक बने हैं। ये सीआरपीएफ के महानिदेशक भी हैं, ये सीआरपीएफ के भी हैं और बीएसएफ के अतिरिक्त प्रभार के रूप में इनको मिला है। बात समझ में आ गया। IT B BSF की बात कर लेते हैं। बीएसएफ की स्थापना कब हुई थी? एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को क्या हुई है स्थापना। अभी इन्होंने एक दिसंबर को अपना अट्ठानवां स्थापना दिवस मनाया है। बीएसएफ जो है अब कहाँ कहाँ तैनात होती है? तो बांग्लादेश के बॉर्डर पर तैनात है बीएसएफ और पाकिस्तान के बॉर्डर पर बीएसएफ क्या है, तैनात है। और बात कर लेते हैं जैसे अभी हाल ही में आईटीबीपी, आईटीबीपी के महानिदेशक कौन बने हैं? अनीस दयाल सिंह बने हैं। के भैया बनल है? अनीस दयाल सिंह बने हैं। किसके? आईटीबीपी के महानिदेशक। अगर पूछ ले सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन बने हैं भैया? तो शीलवर्धन सिंह।
सील वर्धन सिंह, ये सीएसएफ के क्या हैं? महानिदेशक बने हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछ ले बीएसएफ जो है, ये इसमें बीएसएफ में ऐसा कौन सा बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है जिसमें महिला ऊँट वाले भी शामिल हैं, तो वो बीएसएफ ही है, वो भी भारत की है। बीएसएफ का जो टैग लाइन क्या है? जीवन जीवन पर्यंत कर्तव्य। क्या है? जीवन पर्यंत कर्तव्य। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये रहा आज का हमारा करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।